Hello friends, welcome to my channel गर्मी का सीजन आने पर बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको आइस क्रीम खाने का मन करता है तो अर्सा ही केमी क्रीमी आइस क्रीम आज हम घर पर बनाने वाले हैं तो इसके लिए हम सबसे पहले एक कप फुल फैर दूज लिया है जिसको हम बड़ करने के लिए रख दिये हैं और एक आइस क्रीम हम बहुत ही कम समानों से बना कर तयार करने वाले हैं और हमारा दूद कम से कम 5-6 मिनूट वालने के बाद इसमें हम एक कप चीनी डालेंगे जिससे हमारा आइस क्रीम मीठा मीठा और काकी टेस्टी बने और एक कटोरी में मैंने एक कप दूद लिया है और इसमें दो चमच कस्टड पावडर हम यूज करेंगे इसको चलाते हुए इसी में मिक्स कर लेंगे कस्टड को अच्छे से चलाते हुए मिक्स करना है ताकि इसमें गुठलिया न परें और दूद को कम से कम 5-6 मिनूट वाल करने के बाद इसमें हम एड़ करेंगे जो हमने कस्टड पावडर को भूल करके तयार किया था इसमें हम बारी बारी से डालते हुए चलाएंगे इसको पराबर चलाते रहना है नई तो इसमें गुठलिया या लंस बन जाएंगे तो हमारा आइस क्रीम अच्छा नहीं बनेगा इसको हम चलाते हुए कम सकम दो तीन मिनुट उबालने के बार जब इसमें उबाल आने लगे और हमारा कस्टड काफी थीर बन जाए इलकोल इस तरह से जब हमारा कस्टड गाढ़ा हो जाए तो हम कैस्टी फ्लेम को बंद कर देंगे बंद करने के बाद इसको हम ठंडा होने के लिए एक बाउर में ट्रांसपर कर लेंगे और इसे हम कुछते रेस्ट करने के बाद इसको हम फ्रीज में थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रखतेंगे ठंडा होने के बाद इसको हम बहुत ज़्यादा बरप नहीं बनाएंगे और इसे हम लेक्टिक बीटर से इस तरह से फेट लेंगे और फेटने के बाद इसमें हम थोड़ा सा इसे क्रीमी और टेश्टी बनाने के लिए इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा घर की मलाई है जो हम इसमें एड़ करेंगे जिससे के हमारा आइसक्रीम काफी टेस्टी बनेगा कम सकम हम इसमें 3-4 चमबाच मलाई यूज करेंगे आप चाहें तो बीट क्रिम भी यूज कर सकते हैं जिससे के हमारा आइसक्रीम काफी टेस्टी और ठीक बनकर तयार होगा इसके लिए हम बीटर का रयोग करेंगे आप चाहें तो मिक्सर का जार भी यूज कर सकते हैं आप इसे मिक्सर के जार में डाल करके इसको चलाते हुए कम से कम 2-3 बार ठेट ले और देखिए हमारा कितना अच्छा कश्टर्ड क्लफी बनकर तयार होगया है कम से कम बीटर से 5-6 मिनट फिटने के बाद हमारा अच्छा के रेडी हो गया है अब इसको हम थोड़ा सा गार्निस करेंगे कार्निस करने के लिए हम इसमें थोड़ा सा कुलाब की पंखुडियों का यूज करेंगे जो देखने और खाने में काफिट टेस्टी लगता है इस कुलाब की पंखुडियों को हम इसमें छोटे-छोटे पुगड़े करके इस तरह से मिक्स कर देंगे एक चमज की सहता से इसको मिस्ट करने के बाद हम एक इस तरह का कोई भी बर्तन देंगे इसमें हम ट्रास्पर कर देंगे आइसक्रीम को आप चाहें तो किसी भी आकार का बरतन यूज़ कर सकते हैं, या फिर कुन वाला भी, जो आइसक्रीम बनाने वाला बरतन होता है, इसे भी यूज़ कर सकते हैं, और इसे हम गानिस कर देंगे, थोड़ी सी तूटी-पूटी और गुलाब की पूपुडियों से, और इसका हम ढ अफरनाइट के बाद हम इसे फ्रिस से निकाल करके, चेक कर लेते हैं, देखी कितना अच्छा हमारा आइसक्रीम बन का डेटी होगया है, और इसे हम स्वर कर लेते हैं, स्वर करने के लिए एक्ट मैने बॉल लिया है, और इसमें हम आइसक्रीम को इस तरह से डिप कर देंग आप भी इस तरह से होममेट आइस्क्रीम एक बार बनाकर जरूर देखिए और बहुत ही अच्छा आइस्क्रीम बन कर तयार हो जाता है इस तरह से निकालने के बाद हम इसको थोड़ा से गार्निस कर दें लाग के पुंखुरिया और चोकलेट बॉल से और थोड़ी सी टूटी क्रूटी से भी और देखने में काफी सुन्दर लगेगा कानिस करने के बाद इसे सर्व करने के लिए यह हमारा आइस्क्रीम रेडी होगया है गैस अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल एकान जरूर प्रिस कीजिए ताकि हमारा न्यूट केसम सबसे पहले आप तक पहुशता रहे और हम आपके लिए नएने वीडियो लेकर हाजिर आएंगे थैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो